हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं एक बहुत ही प्रचलित सी बीमारी जिसको आम बोलचाल की भाषा में कहते हैं gurdekipathri, और मेडिकल टर्म में इसके बहुत सारे नाम हैं, जैसे नेफ्रोलिथियासिस, यूरोलिथियासिस, और इसी तरह से कहते हैं renal stone, renalcalculi. Calculi तब कहते हैं जब एक से ज़्यादा स्टोन्स होते हैं, ऐसे नॉर्मली कहते हैं रीनल कैलकुलस। ठीक है, इसके अलावा हम लोग बात करेंगे कितने प्रकार की गुर्दे की पथरी होती हैं, टाइप्स ऑफ रेनल स्टोन्स, और उनके अगर रेनल स्टोन हो गया है पेशेंट में तो कौन से टेस्ट करवाना चाहिए, इन्वेस्टिगेशन के बारे में बात करेंगे, और मैनेजमेंट कैसे है, अगर सडनली पेन हो गया है तो कौन सी क्या दवाइयाँ हम खा सकते हैं इमरजेंसी कंडीशंस में फिजिशियन से कंसल्ट करके, और इसके साथ ही मेडिकेशंस के साथ कौन कौन से प्रोसीजर्स होंगे, कब हमको सर्जरी करवानी पड़ेगी, कब हमें सर्जरी दवाई से सही हो सकता है, इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोग बात करेंगे। ठीक है, तो देखते हैं सबसे पहले नेफ्रोलिथियासिस क्या होती है। नेफ्रोलिथियासिस मतलब गुर्दे के अंदर पथरी बन जाना। अब हम हमारे जो यूरिन होता है उसमें ऐसे कई सारे सब्सटेंस होते हैं जो कि पथरी बनाने की क्षमता रखते हैं या फिर जमने की, स्टोन बनाने की क्षमता रखते हैं। ठीक है, इस, इसी तरह से हमारे, लेकिन एक नॉर्मल अगर व्यक्ति की बात करें तो सभी में तो पथरी नहीं बन जाती है, पथरी तो कुछ एबनॉर्मल कंडीशंस होती हैं तभी बनती है। ठीक है, तो उसमें ये कंडीशंस मतलब सब्सटेंस तो होते हैं कि पथरी बना दें, लेकिन कुछ नॉर्मल व्यक्ति में ऐसे भी चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से पथरी नहीं बनती। तो क्यों नहीं बनती है? तो कुछ चीज़ें होती हैं जो उन, उनको बनने से रोकती भी हैं। ठीक है, जो चीज़ें फैसिलिटेट करती हैं उन वो सारे सब्सटेंस हमारे यहाँ पर हैं, जैसे कैल्शियम है, इसी के साथ ऑक्सलेट है, फॉस्फेट है, यूरिक एसिड अगर हमारे यूरिन में अधिक हो गया या फिर कैल्शियम हमारे यूरिन में अधिक हो गया, ऑक्सलेट हमारे यूरिन में अधिक हो गया, तो इन सब चीज़ों से किडनी का स्टोन, पथरी बनने की संभावना ज़्यादा रहती है। कुछ ड्रग्स हो गए और इसी के साथ कुछ इन्फेक्शंस अगर हो गई यूरिनरी ट्रैक्ट में तो उससे भी यूरिन रेनल स्टोन बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ठीक है, अब इनको बनने से रोकने के लिए नॉर्मल व्यक्ति में नहीं बनता है तो उसको रोकने के लिए भी कुछ हमारे बॉडी में सब्सटेंस होते हैं जिसकी वजह से नहीं बनता है, उनको कहते हैं इनहिबिटरी सब्सटेंस। यहाँ पर फॉलोइंग सब्सटेंस अगर हम लिख दें, कौन कौन से फॉलोइंग सब्सटेंस हैं, तो यहाँ पर हमारे यूरिन में होता है साइट्रेट, ऑस्टियोपोंटिन और नेफ्रोकैल्सिन। ये सारे सब्सटेंस की वजह से हमारे नॉर्मल यूरिन में स्टोन का फॉर्मेशन नहीं होता है। तो हमारे यूरिन में स्टोन फॉर्मेशन होता कब है, कब हमारे यूरिन में पथरी बन जाती है?
अब दो कंडीशंस होती हैं जिसके बारे में हमने बात किया है। कुछ पदार्थ होते हैं जो कि पथरी बनाने के लिए जिम्मेदार होते हैं, रिस्पॉन्सिबल होते हैं, कुछ उनको रोकने के लिए। अब जब इन्हीं इन्हीं दोनों में जब इम्बैलेंस हो जाता है, एक बैलेंस स्टेट रहती है तो ना पथरी बनती है नहीं बनती है, ठीक है। और जब इम्बैलेंस होता है इन्हीं दोनों फैक्टर्स के बीच में तो वहाँ पर स्टोन फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने एक लाइन लिखी है, whenever imbalance between above two factors. Above two factors कौन कौन से? Precipitatory factors. Precipitatory precipitatory factors में हमने क्या बात किया था, पढ़ा था अभी, कैल्शियम था, फॉस्फेट था, यूरिक एसिड, सम ड्रग्स, यही सारे ऊपर अभी जो चीज़ें हमने देखी थी यहाँ पर। एंड इनहिबिटरी, इनहिबिटरी में ये सिट्रेट ये पथरी बनने से रोकते हैं, ऑस्टियोपोंटिन और नेफ्रोकैल्सिन। तो इन दोनों में जब इम्बैलेंस हो जाता है तो यूरिन का हमारा सुपर सेचुरेशन हो जाता है, और सुपर सेचुरेशन हो जाएगा फिर क्रिस्टलाइजेशन हो जाएगा, यूरिन का प्रेसिपिटेशन क्रिस्टलाइजेशन हो जाएगा, और जिससे हमारा स्टोन का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। अब अगर यूरिन में स्टोन फॉर्मेशन हो गया है तो कौन-कौन से क्लिनिकल फीचर्स देखने को मिलेंगे? तो इसमें सबसे ज़्यादा जो हमको देखने को मिलता है वो पेशेंट्स बताता है कि उसको पेट में दर्द होती रहती है, ठीक है। अच्छा, पेट में दर्द इसमें एक अलग चीज़ होती है और रीनल कोलिक का दर्द कभी-कभी जब सडनली बहुत तेज़ से दर्द होता है पेशेंट को, वो एक अलग कंडीशंस होती है। वो क्या होती है? क्लिनिकल फीचर जो देखने को मिलते हैं हमको, एब्डोमिनल पेन रहता है, पेट में दर्द रहता है। रीनल कोलिक क्या होती है? रीनल कोलिक जब होती है, जब यहाँ स्टोन मोस्टली तभी देखने को मिलती है तो स्टोन यहाँ, अगर यहाँ यूरेटर में है, किडनी में है, यहाँ पर अगर स्टोन है, अब ये खिसक के अगर यहाँ आ रही है यूरेटर में, ठीक है। अब अगर यूरेटर में है स्टोन तो वहाँ वो उसका टेंडेंसी क्या होगी नॉर्मल फिजियोलॉजी से, ब्लेडर में आना चाहेगी, यहाँ पर ब्लेडर में आना चाहेगी। अब इसमें से अगर जब, जब ये यहाँ पर श्रिंक करती है तो यहाँ पर इसका टिश्यूज़ जो होते हैं यूरेटर के, इसमें स्पाज्मोडिक कॉन्स्ट्रक्शन होता है बहुत तेज़ से, अचानक से बहुत तेज़ से कॉन्स्ट्रक्शन होता है, जिससे पेशेंट को बहुत ज़ोर से दर्द होता है। जिसके साथ साथ कभी-कभी पेशाब के साथ पेशेंट में ब्लड भी आ जाता है, यूरिन के साथ साथ उसको मतलब पेशाब में खून भी आ जाता है। ये चीज़ें हमको देखने को मिलती हैं। रीनल कोलिक अलग होता है और एब्डोमिनल कोलिक, एब्डोमिनल पेन अलग होता है। एब्डोमिनल पेन ज़्यादातर हमको रेट्रो पेरिटोनियल हल्का बैक साइड लगता है, पीठ की साइड में, क्योंकि किडनी की पोजीशन कहाँ होती है, रेट्रो पेरिटोनियल होती है, ठीक है। अब हीमोचो हीमेचोरिया क्यों क्यों होती है? क्योंकि जो टिश्यूज़ होते हैं यूरेटर के वो डैमेज हो जाते हैं, इस वजह से हमको हेमेचूरिया देखने को मिलती है। अच्छा, जो स्टोन होता है, किडनी किडनी स्टोन होता है, इसका पेन रेडिएट करता है, शरीर के दूसरे दूसरे भागों में भी जाता है। तो अगर यहाँ पर वन थर्ड पोजीशन में है स्टोन, यहाँ पे यूरेटर में, अगर तीन चीज़ें होती हैं, अगर यहाँ पर अच्छा हम एक चीज़, एक कॉन्सेप्ट देख लेते हैं, एक दो तीन। NEPHROLITHIASIS कहते हैं किसको? NEPHROLITHIASIS बराबर किडनी स्टोन, ठीक है। अगर किडनी में स्टोन है तो उसको NEPHROLITHIASIS कहते हैं, यूरेट्रोलिथियासिस, यूरेट्रोलिथियासिस कहते हैं। अगर हमारी स्टोन कहाँ पहुँच चुकी है? यूरेटर में, अगर वो यूरेटर में पहुँच चुकी है, ठीक है। और सिस्टोलिथियासिस अगर ये ब्लेडर में, सिस्टोलिथियासिस अगर स्टोन श्रिंक होकर हमारी ब्लेडर में, गॉल यूरिनरी ब्लेडर में पहुँच चुकी है तो उसको हम कहेंगे सिस्टोलिथियासिस मेडिकल टर्म में। अब अब इसमें पेन कहते हैं कि अगर गुर्दे में पथरी है तो, तो उसका दर्द कहाँ कहाँ से महसूस हो सकता है। अगर अब ऊपर, अगर दर्द तभी होता है जब किडनी से स्टोन खिसक के मूत्रवाहिनी या फिर यूरेटर में आती है, ठीक है। अगर इसमें यूरेटर के अपर वन थर्ड पार्ट में होगा, वन थर्ड अपर, तो ये पेन जाएगा हमारा रे, रे, रेडिएट होकर टेस्टिकुलर टिश्यूज इन मेल, आदमियों के जननांगों में जाएगा, और फीमेल के लेबिया मेजोरा मतलब जेनाइटल रीजन में मेल फीमेल के वहाँ पर पेन दर्द महसूस होगा कि वहाँ पर दर्द उसको हो रहा है। अगर यूरेटर की पथरी है तो दर्द इसका एक ही जगह नहीं रहता है कि जहाँ पर हमारी स्टोन है वहीं पे पता चलेगा। अब अगर ये मिडिल वन थर्ड में है, अगर ये स्टोन वन थर्ड अपर है और ये मिडिल अगर इसको मान लें one third, one third middle, अब इसका पेन कहाँ जाएगा? इसका पेन दो जगह रेडिएट होके जाता है। एक तो राइट साइड, ये राइट साइड अगर जाएगा तो हम, हम कंफ्यूज हो जा, हो जाएंगे अपेंडिसाइटिस, हमको लगेगा हो सकता है इसको पेशेंट को अपेंडिसाइटिस की दिक्कत हो राइट साइड में, ठीक है। यहाँ पर लिख देते हैं अपेंडिसाइटिस, अपेंडिसाइटिस। और अगर लेफ्ट साइड में है, इस साइड में, लेफ्ट साइड में, अगर यहाँ लेफ्ट वन थर्ड में है तो यहाँ हमको लगेगा कि क्या है, डाइवर्टिकुलाइटिस, डाइवर्टिकुलाइटिस में दर्द है, हम यहाँ इस पेन से कंफ्यूज हो सकते हैं। अगर लोअर वन थर्ड में है तो हमारा इनको जाएगा पेन ग्रोइन रीजन में। अगर यूरेटर के लोअर वन थर्ड में है तो पेन होता है ग्रोइन रीजन में, ठीक है। अब टाइप्स ऑफ रीनल स्टोन के बारे में अगर हम बात करते हैं, कितने टाइप की रीनल स्टोन होती है, तो यहाँ पर देखो रीनल स्टोन हमारी मेनली चार प्रकार की होती हैं। एक तो होती है कैल्शियम ऑक्सलेट से बनी हुई रीनल स्टोन, एक होती है स्ट्रोवाइट स्टोन, जिसको ट्रिपल स्टोन कहते हैं। ट्रिपल स्टोन क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें होता है तीन एलिमेंट हमारे, magnesium, ammonium and phosphate, three charges, ये सारे इन चीज़ों के मिक्सचर से ये स्ट्रोवाइट स्टोन दिखती बनती है, ठीक है। इसके अलावा तीसरी होती है हमारी यूरिक एसिड स्टोन और चौथी होती है सिस्टीन स्टोन। सिस्टीन क्या है? ये अमीनो एसिड है, ये amino acid based renal stone होती है, डाई बेसिक अमीनो एसिड है।
ठीक है। अच्छा, हम एक इस डायग्राम में देखते हैं, एक चीज़ है यहाँ पे लिखा है स्टैग, स्टैग हॉर्न स्टोन। अब इसमें क्या होता है स्टैग हॉर्न स्टोन में, ये क्वेश्चन पूछा गया है, इसलिए हमने यहाँ डायग्राम मैट्रिक बनाया है। तो इसमें जो होता है ये होता है damage whole pelvis, damage of, damage of whole pelvis, जैसा कि आपको दिख ही रहा है। और इसके बारे में हम अभी डिटेल में बात करेंगे। यहाँ पर जो पेल्विस एरिया है एक सब क्या हो गया यहाँ पर, ये डैमेज हो गया है, इसलिए इसको कहते हैं स्टैग हॉर्न स्टोन। ये इस स्ट्रुवाइट स्टोन के टाइप में आता है, इसका एग्जाम्पल है। अब यहाँ पर ये stone in stone in kidney pelvis, यहाँ पर stone in ureter, stone in calyx, stone in ureter. Stone की पोजीशन कहीं कहीं मतलब पूरे renalsystem में कहीं भी हो सकती है, तो इसलिए हमने यहाँ पर लिखा तीन तरह के होते हैं। अगर किडनी में है तो NEPHROLITHIASIS, यूरेटर में है तो यूरेट्रोलिथियासिस और सिस्टोलिथियासिस। कहाँ पर अगर ब्लैडर में स्टोन है तो वहाँ पर हमको कहते हैं सिस्टोलिथियासिस। ठीक है, कितने टाइप के होते हैं? मेनली हम हम लोगों ने जो किडनी स्टोन पढ़ा है वो चार टाइप के पढ़े हैं। पहला है कैल्शियम ऑक्सलेट स्टोन, दूसरा है स्ट्रुवाइट स्टोन, तीसरा तीसरा है यूरिक एसिड स्टोन और चौथा है सिस्टिन स्टोन। इसके बारे में एक एक करके अगर हम लोग बात करते हैं, सबसे पहले बात करते हैं कैल्शियम ऑक्सलेट स्टोन की। ठीक है, तो क्या होता है कैल्शियम ऑक्सलेट स्टोन, इसके बारे में कुछ मेन मेन पॉइंट हम लोग यहाँ पर अपने नोट्स में लिख लेते हैं। यहाँ पर अगर हम लिखते हैं calcium oxalate, calcium oxalate stone, देखिए इसमें होता है क्या होता है, most common type of kidney stone. सबसे पहले लाइन लिखो, most common type of renal stone, renalcalculi। एक से ज़्यादा अगर कैलकुलस, अगर सिंगल कैलकुलस लिख दूँ, सबसे ज़्यादा यही पाया जाता है कैल्शियम ऑक्सलेट स्टोन। दूसरे बार ये क्या होता है, ये होता है radio opaque, radio opaque. Radio opaque का क्या मतलब होता है? रेडियो ओपेक मतलब होता है refers to structure that are dense and resist the passage of X-rays. ये इतने हार्ड होते हैं कि यहाँ पर अगर हमने एक्सरेज बीम को, अगर हमने इसको यहाँ पर किडनी में, यहाँ किडनी अगर बाय द वे बना दिया, मान एज्यूम कर लो यहाँ पर स्टोन है, तो यहाँ पर एक्सरे अगर हम डाल लें तो इसको पेनिट्रेट नहीं कर पाएगा, यहाँ पर इस, इस साइड नहीं निकलेगा, यहाँ से ये रिफ्लेक्ट होकर बाहर निकल जाएगा, बाकी इस साइड से निकल जाएगा, यहाँ पे स्टोन नहीं है। ठीक है, तो ये रेडियो ओपेक है। इसको हम रेडियो ओपेक का इस तरह भी समझ लेते हैं, अगर मतलब अगर कोई सी मेटल को किसी बच्चे ने निगल लिया, अब उसको एक्सरे करते हैं तो दिखाई देगा, क्योंकि मेटल जैसे सिक्का सिक्का निगल लिया, अब वो दिखेगा हमको एक्सरे में। वहाँ से रेडियो बीम जो है और निकलती नहीं है, बाहर पेनिट्रेट नहीं कर पाती हैं, तो ये रेडियो ओपेक होते हैं। क्योंकि एक स्टोन कैल्शियम ऑक्सलेट से बना है तो ये भी रेडियो ओपेक होता है, इससे रेडियो बीम जो है इतना डेंस होता है कि बाहर नहीं निकल पाती हैं। ठीक है, तो ये अगर ये रेडियो ओपेक है तो हमको कहाँ विजिबल होगा, हमको एक्सरे में दिखेगा, एक्सरेज विजिबिलिटी।
इसमें अभी हम इसलिए बता रहे हैं ये चीज़ें क्योंकि एक ऐसा टाइप ऑफ स्टोन होता है जो कि हमको एक्सरे में नहीं दिखता है। लगभग 90% स्टोन होते हैं जो कि एक्सरे में विजिबल होते हैं। 10% स्टोन हमको, 10% वही जो टाइप हैं वो हमको एक्सरे में नहीं दिखते हैं, तो उनके बारे में हम अभी आगे बात कर रहे हैं, ठीक है। ये जो स्टोन होता है कैल्शियम ऑक्सलेट स्टोन होता है, ये पीएच इंडिपेंडेंट होता है, ज़्यादा कुछ पीएच का इसमें रोल नहीं होता है, पीएच इंडिपेंडेंट होता है। अच्छा, इसके कॉज की अगर बात करें तो इसमें क्या लगता है, दो दो फैक्टर हैं, एक तो कैल्शियम है एंड ऑक्सलेट है। तो यूरिन में या तो कैल्शियम बढ़ा होगा या फिर ऑक्सलेट बढ़ा होगा अगर यूरिन टेस्ट करेंगे तो हम। लेकिन जो इसमें जो मेन काज होता है वो क्या होता है, उसका जो कैल्शियम बढ़ने का जो मेन काज है वो होता है इडियोपैथिक। ऐसे तो नॉर्मली कई डिजीज़ हैं जिनकी वजह से कैल्शियम का लेवल बॉडी में बढ़ जाता है, जैसे कि हमारे बॉडी में होता है हाइपर पैराथायरॉयडिज्म, तो इसमें भी कैल्शियम का लेवल बढ़ जाता है, या फिर हाइपर ऑक्सिलरी ऑक्सैल्यूरी ऑक्सल यूरिया, उसमें ऑक्सलेट का जो है क्वांटिटी यूरिन में बढ़ जाती है। लेकिन इन दोनों के अलावा अगर जो मोस्ट कॉमन कॉज है आपकी यूरिन में कैल्शियम क्यों बढ़ गई, वो आज तक अभी भी अननोन है, तो है इडियोपैथिक, इडियोपैथिक हाइपरकैल्सीयूरिया। कैल्शियम बढ़ी है यूरिन में, लेकिन वो हमको एग्जैक्ट रीजन नहीं पता है कि किस वजह से कैल्शियम का कंसंट्रेशन बढ़ा हुआ है। मोस्ट कॉमन काज है, ये चीज़ हमको यहाँ पर पता होनी चाहिए, ठीक है। तो इडियोपैथिक हाइपरकैल्सीयूरिया ये है कॉज। यहाँ पर अगर हम कॉजेज़ की बात करें, यहाँ पर नोट्स अच्छे से बनाना है। Idiopathic cause, idiopathic hypercalciuria, दूसरा कॉज है हाइपर पायराथो हाइपर पैराथायरॉयडिज्म, और तीसरा जो है हाइपर ऑक्सलयूरिया, हाइपर ऑक्सलयूरिया, ठीक है। ये इसके कॉजेज़ होते हैं जिसकी वजह से कैल्शियम ऑक्सलेट स्टोन का फॉर्मेशन होता है। अगर हम लोग इसके कैसे फॉर्मेशन होता है, ये क्वेश्चन हमसे कई बार पूछा गया है एग्जाम में। तो इसमें होता है रैंडल प्लेक। रैंडल प्लेक क्या होता है, देखिए बात करते हैं। ये कि रैंडल प्लेक के बारे में क्वेश्चन आया हुआ है, इसलिए हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं जल्दी से। रैंडल प्लेक ये होता है the starting point of the, जहाँ से मतलब जो है कैल्शियम ऑक्सलेट का स्टोन फॉर्मेशन होता है उसका शुरुआती पॉइंट होता है। तो यहाँ पर लिख देते हैं is starting, starting point of calcium, calcium oxalate stone present. ये पर कहाँ पर प्रेजेंट होता है, प्रेजेंट, इसके बाद दो तीन पॉइंट हैं, सारी चीज़ें आती हैं। Present at tip of renal papillae, at tip of renal papillae, या पैपिला, ठीक है, यहाँ रीनल पैपिला पर होता है। क्या होता है जो रेंडल प्लेक होता है ये किसका बना होता है, made up of, made up of phosphate, calcium phosphate, calcium phosphate. और इसके कैल्शियम फास्फेट कौन होता है, इसके calcium oxalate, calcium oxalate occurs around it. इसके अलावा जो कैल्शियम फास्फेट बना होता है कैल्शियम ऑक्सलेट इसके साथ चारों तरफ सराउंड कर लेता है, वहाँ से कैल्शियम ऑक्सलेट जो है रीनल स्टोन का फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाता है। अब हम एक हेडिंग डालते हैं यहाँ पर, अगर बदल लेते हैं स्केच। अपीयरेंस कैसा होता है, appearance, appearance of calcium oxalate, calcium oxalate stone in urine. अगर हम लोग यूरिन पास आउट करते हैं तो उसमें अगर हमको दिख रहा है तो कैसा दिखेगा वो, तो वो हमको दिखता है या तो डम्बल शेप दिखेगा हमको, डम्बल शेप, डम्बल शेप। ये कौन सा है, कैल्शियम ऑक्सलेट मोनोहाइड्रेट। इसका जो शेप होता है डम्बल की तरह होता है, डम्बल मीन्स ये डम्बल है डमरू की तरह, ठीक है। दूसरा शेप होता है bipyramidal shape, bipyramidal shape, bipyramidal shape. ये होता है calcium oxalate, calcium oxalate dihydrate. जब डाईहाइड्रेट होता है तो इसका शेप बाई पिरामिडल होता है, बाई पिरामिडल, बाई पिरामिडल मतलब अगर ये इस तरह से एक पिरामिड हमने इधर बनाई तो इस तरह से ऐसे करके एक पिरामिडल इधर बनाई, मतलब बाई पिरामिडल शेप होता है। ये चीज़ हमको यहाँ पर याद रखनी है, ठीक है। अपीयरेंस हमने देख फाइंड आउट कर लिया कैल्शियम ऑक्सलेट का कैसा होता है। अब इसके बारे में हम दूसरा टाइप पढ़ते हैं, अगर स्ट्रुवाइट टाइप, इसको दूसरा नाम क्या कहते हैं, ट्रिपल स्टोन कहते हैं, ठीक है। दूसरा हम लोग यहाँ पर लिख लेते हैं struvite stone oblique triple stone, triple stone. अब इसमें क्या होता है, अभी हमने ऊपर पहले ही बता रखा है कि जो इनका मेडअप ऑफ होता है किस चीज़ से बने होते हैं, तो लिख लेता हूँ made up of magnesium, ammonium और इसके साथ ही साथ किसके, एंड फॉस्फेट, ठीक है, इससे बने होते हैं। और ये क्या होता है, जो ये स्टोन होता है काफ़ी स्लो ग्रोइंग होता है, इसका ग्रोथ जल्दी नहीं होती, धीरे आराम से ग्रोथ होती है, स्लो ग्रोइंग स्टोन, ठीक है। अच्छा, जो हमने अभी बात किया था अगर कैल्शियम ऑक्सलेट स्टोन की, वो क्या था, पीएच इंडिपेंडेंट था। लेकिन जो स्ट्रोवाइट स्टोन होता है ये जो है एल्कलाइन मीडियम में ज़्यादा डेवलप होता है। ये क्वेश्चन आता है मोस्टली जो स्टोन है वो एसिडिक पीएच में ज़्यादा डेवलप होते हैं, चाहे यूरिक एसिड का स्टोन हो या फिर आगे चलकर हम बात करेंगे अभी सिस्टीन, ये सब एसिडिक में होते हैं। लेकिन जो ये होता है, ये होता है हमारा बेसिक डेवलप, लिख लो develop in basic medium, basic या फिर आर एल्कलाइन पीएच, बात एक ही है, एल्कलाइन पीएच। ऐसा क्यों होता है कि ये एल्कलाइन पीएच में होता है? क्योंकि इनका एसोसिएशन होता है, एसोसिएटेड विद कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, जैसे प्रोटिया क्लेबसिएला न्यूमोनी, क्लेबसिएला न्यूमोनी, न्यूमोनी, ठीक है, and staphylococcus saprophyticus and staphylococcus saprophyticus. ये जो बैक्टीरिया हैं ये यूटीआई कॉज करवाते हैं, यूटीआई। और इसकी वजह से क्या होता है, pH is alkaline in in these infection. तो पीएच इज एल्कलाइन, ये बैक्टीरिया होते हैं इनका एसोसिएशन इसलिए होता है। और इसका वजह से हमने बात नहीं किया था कि अभी कुछ ड्रग्स के यूज से भी किडनी का स्टोन फॉर्मेशन हो जाता है। तो इसी तरह से यहाँ पर बैक्टीरिया जो क्लेबसिएला न्यूमोनी है एंड स्टेफिलोकोकस सैप्रोफिटिकस होता है, यूटीआई कॉज करवाते हैं। इनकी वजह से जो यूरिन का पीएच होता है वो एल्कलाइन होता है और उस वजह से यहाँ पर स्टोन का फॉर्मेशन भी हो जाता है। इसमें एक क्वेश्चन और भी आता है जो हमको लिखते हैं, यहाँ पर पॉइंट लग लो, इन यूरिन इसका अपीयरेंस होता है, in urine coffee in lid appearance, coffin lid appearance, ऐसा अपीयरेंस इसका होता है पेशाब के अंदर। अभी हमने जो बात किया था कैल्शियम ऑक्सलेट का, उसमें क्या था, डम्बल शेप था, मोनोहाइड्रेट, कैल्शियम ऑक्सलेट मोनोहाइड्रेट और बाइपिरामिडल क्या था, डाईहाइड्रेट था। तो इस ये क्या होता है। अब अगर हम तीसरे तरह की बात करें किडनी स्टोन पे, अगर तीसरे तरह की बात करें तो हमारा तीसरा स्टोन कौन सा था, अच्छा, ये जो स्टोन होता है ये होता है रेडियो ओपेक, ये भी तो ये भी कहाँ जाएगा हमारा, ओपेक है तो आ जाएगा हमारा एक्सरे के नोटिफिकेशन, एक्सरे इन्वेस्टिगेशन में। तीसरा स्टोन होता है यूरिक एसिड का, stone associated with third uric acid renal stone लिख लो, यूरिक एसिड। ये कौन सी बीमारी होती है जिसमें यूरिक एसिड बढ़ा होता है ज़्यादातर? तो हम लोगों को सिंपली से पता है गाउट होती है। तो ये एसोसिएटेड विद किसके, किससे होता है? Associated with gout and tumour lysis, tumour lysis syndrome. कुछ एंटी कैंसर दवाई होती हैं जिनसे इनका एसोसिएशन होता है, लेस नाइन हंड्रेड सिंड्रोम इसका एसोसिएशन होता है। एंड ये लिख लो पॉइंट, काफ़ी ज़्यादा कुछ इसके बारे में नहीं पता, बस पता करना है, पढ़ना है, लेकिन इतना पता है ये सिंड्रोम्स किस टाइप ऑफ renalcalculi से रिलेटेड है। नहीं, यहाँ पर ये ए है सिंड्रोम, एसोसिएशन किसके साथ है? ये एक ऐसा स्टोन है जो कहाँ होगा, अभी हमने बताया था, acidic, develop in acidic pH, develop in acidic pH, ठीक है। और इसके साथ ये क्या होता है, ये ऐसा स्टोन है जो हमको हमको एक्सरे में फाइंडिंग आउट नहीं होता है, नॉट लिख लो या रेड से कर लो इसको पॉइंट को, not visible in x ray और यूएसजी, ये एक्सरे में हमको विजिबल नहीं होगा क्योंकि ये क्या है, because it is radiolucent, radiolucent, क्योंकि ये रेडियोलूसेंट है, रेडियो ओपेक होता तो क्या एक्सरे में हमको विजिबल हो जाता। अच्छा, रेडियोलूसेंट क्या होता है? रेडियोलूसेंट की अगर डेफिनेशन है, refers to structure that are less dense, ये उतना डेंस नहीं होता जितना कि कैल्शियम ऑक्सलेट का हमने स्टोन पढ़ा था, and permitted the x-ray beam to pass through them. जो एक्सरे बीम होते हैं इसके, इसको पेनिट्रेट करके निकल जाएँगे इधर से उधर, तो इसलिए यहाँ पर इमेज हमारा जो है वो फोटोग्राफिक प्लेट पे नहीं बन पाएगा, इसलिए इसके लिए एक्सरे, एक्सरे में ये विजिबल नहीं होगा, ठीक है। अगर इसके साइज़ की बात करते हैं तो पहला हमने बात किया था उसको कैल्शियम ऑक्सलेट वाला था, उसका तो बाई पिरामिडल था, किसका पहले डम्बल शेप था, फिर डाईहाइड्रेट का था, बाई पिरामिडल था। इसे कैफीन लेड स्ट्रक्चर था स्ट्रुवाइट में, और यूरिक एसिड में होता है इरेगुलर इन साइज, तो size is, size is irregular, size इनकी इरेगुलर होती है।
ये ऐसा अकेला स्टोन है जो एक्सरे में नहीं विजुअल होता है, तो इसको काफ़ी मार्क करके पॉइंट हमको लिखना है, चीज़ें हमको एकदम यहाँ पर पता होनी चाहिए। हर एक लाइन इंपॉर्टेंट है हमारे लेक्चर की, हम ये ऐसे सोच के पढ़ना है, सोच के पढ़ना क्या है ही है। जब चौथा टाइप का अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, तो हम हमारा है सिस्टीन, सिस्टाइन, सिस्टीन जो दो होते हैं एमिनो एसिड सिस्टाइन स्टोन। ये सिस्टीन स्टोन क्या होता है? ये सिस्ट हमने अमीनो एसिड पढ़ा था प्रोटीन में, ठीक है, तो ये अमीनो एसिड से फॉर्म होता है। और ये कौन कौन से अमीनो एसिड होते हैं, तो इसका एसोसिएशन देखो किसके साथ होता है, associated with cola, cola disorder. Cola disorder क्या होता है? ये सारे अमीनो एसिड के नाम हैं, देखो सी ओ एल ए, हमने जब प्रिपरेशन कर रहे थे तो कोला डिसऑर्डर उनके नाम से याद किया था। सिस्टीन, ऑर्निथीन, ऑर्निथीन, लाइसिन, और ऐसे क्या हो जाएगा यहाँ पर हमारा जो ये हो से होता है आर्जिनिन, आर्जीनाइन, इनका एसोसिएशन जो सिस्टीन स्टोन का है इन सब के साथ में होता है। ये क्या है? डाई डाई बेसिक कंपोनेंट है। ये क्या है? डाई बेसिक, डाई बेसिक कंपोनेंट। और ये हमारे यूरिन में कब प्रेसिपिटेट हो जाएगा? Precipitated in our urine, precipitated in our urine whenever, whenever there is defect in cystine transport, there is defect in cystine transporter, transporter, तो ये चीज़ तभी डेवलप हो जाएगा ये, ठीक है। ज़्यादातर ये सिस्टीन सी से, सिस्टीन सी से चिल्ड्रन, यहाँ पर लिख लो चिल्ड्रन में ज़्यादातर ये हमको मिलता है मोस्टली, ये चीज़ हमको पता हो गई, ठीक है। और ये कहाँ फॉर्म होता है? Formed in acidic pH, formed in acidic pH, ये लाइन हम लिख लेंगे यहाँ पर। इसी के साथ एक इसका जो है, जो ये वाला स्टोन जब फॉर्म होता है, जब यूरिन के, यूरिन जब हम एक्सक्रीट आउट करते हैं तो एयर के कांटेक्ट में आने पर इसका जो है कलर चेंज हो जाता है, ठीक है। तो चेंज होता है तो कैसे कलर चेंज होता है उसके बारे में देखो।
Formed in acidic pH, color changes green color when come in contact with air. ये पॉइंट लिख लो, colour changes green colour when come in contact with air, with air. जब एयर के कांटेक्ट में आता है तो इसका कलर चेंज हो जाता है। इसका शेप कैसा होता है, इसका अभी ऊपर वाले पढ़ा था हमने, यूरिक एसिड स्टोन, स्टोन का, यूरिक एसिड स्टोन का क्या था, इरेगुलर साइज था। इसका जो साइज होता है हेक्सागोनल होता है, हेक्सागोनल शेप और साइज होता है। अच्छा, अब हम अपना नेक्स्ट जो कहा था कि कौन कौन सा टेस्ट करवाने चाहिए जो हमको, इसके बारे में बात करते हैं। डायग्नोसिस कैसे बनाएंगे कि अगर स्टोन हो गई है, सब टाइप के पढ़ लिए हम लोगों ने, कौन सा टाइप है उस हिसाब से हम लोग अपना मैनेजमेंट करते हैं, उस हिसाब से दवाई कर निकालते हैं कि कैसे क्या इसको डिजॉल्व करना है, ठीक है। डायग्नोसिस ऑफ NEPHROLITHIASIS, NEPHROLITHIASIS की डायग्नोसिस करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, जो नब्बे परसेंट केस होते हैं, greater almost, almost ninety percent case में क्या करते हैं, केसेस एक्सरे करवाते हैं के यू बी का, ये डिटेक्ट हो जाता है, और यू एस जी या तो x ray K U B kidney ureter bladder का करवाते हैं तो उसमें हमको नाइन्टी परसेंट तक केसेस क्या हो जाते हैं, दिख जाते हैं कि कहाँ पर स्टोन है, कितना साइज है। लेकिन हमारे ten percent, ten percent, ten percent क्या हो जाता है यहाँ पर मिस्ड हो जाता है। तो टेन परसेंट मिस जाता है तो कहाँ पर आएगा हमारा, तो होता है N C C T, N C C T non contrasted computed tomography, non contrasted ये होता है हमारा इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस। कहते हैं सीटी स्कैन में कोई भी कितनी भी छोटी स्टोन हो वो हम वो भी विजिबल हो जाएगी। और ये जो कौन सी अभी हमने पथरी पढ़ी थी जो कि एक्सरे में नहीं आ, आने वाली थी, जो अभी हमने एक पथरी पढ़ी थी जो कहाँ विजिबल नहीं थी, स्ट्रोवाइट स्टोन है ना, वही तो था, नहीं स्ट्रोवाइट नहीं था, गलत, वो हमारा स्टोन था uric acid, not visible, just अभी पढ़ा था ऊपर यूरिक एसिड। एनसीसीटी और टेन परसेंट मिस्ड उसमें कौन सा होता है, लाइक यूरिक एसिड स्टोन are बहुत size are size, size is very less, अगर साइज बहुत कम है तब भी नहीं आएगी एक्सरे में। अगर uric acid like for like एन सी सी टी क्या है? इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस है। जो हमारा सीटी स्कैन होगा उससे किसी प्रकार की पथरी सारी प्रकार की दिख जाती है, बचती नहीं है। मतलब पेन हो रहा है, आप समझ ही नहीं पा रहे हो, एक्सरे करवा रहे हो, अल्ट्रासाउंड करवा रहे हो, उसमें कुछ नहीं आ रहा है, तो सोच कहोगे कि पथरी नहीं है, लेकिन अगर यूरिक एसिड टाइप की पथरी होगी तो क्या है, वो हम अगर सीटी स्कैन वहाँ पर करवा लेंगे तो उसमें वो विजिबल हो जाएगी, क्योंकि वो होती है रेडियोलूसेंट। बाकी मोस्टली जो है होती हैं स्टोन्स वो होती हैं रेडियो ऑपिक, जो विजिबल हो जाती हैं आराम से रेडियो उस पर एक्सरे फिल्म पे। ठीक है, मैनेजमेंट क्या करते हैं देखिए, अब हमको पता चलेगा कौन से हमको टेस्ट करवाने हैं, तो हम एक्सरे करवा लेंगे के यू बी का, अगर उसमें नहीं एक्सरे अल्ट्रासाउंड कुछ भी करवा लेंगे। अगर इसमें नहीं आ रहा है विजिबल, फिर भी दर्द हो रहा है और सस्पेक्ट है, आपको लग रहा है कि हाँ रीनल स्टोन हो सकता है, तब आप बिल्कुल उसको सीटी स्कैन करवाने के लिए एडवाइस कर सकते हैं। मैनेजमेंट क्या कर, करेंगे देखिए, मैनेजमेंट ऑफ रीनल स्टोन, ठीक है, मैनेजमेंट की बात करते हैं तो हम उसको दर्द से निवार, दर्द को कम करने के लिए क्या देंगे, उसको दर्द दर्द निवारक दवाइयाँ देंगे, दे देंगे। तो होती हैं NSAIDs, non steroidal non steroidal anti inflammatory drugs. जैसे क्या होता है डाइक्लोफिनेक, इस अलग अलग ब्रांड नाम से आता है, जैसे वो वीरान हंड्रेड एम जी एक इस एस आर नाम से आता है। ये हम उसको इमरजेंसी कंडीशन में दे देते हैं। जो जो रीनल कोलिक है उसमें क्या होता है, स्पास्मोडिक पेन होता है, तो डाइक्लोफिनेक यहाँ इस स्पास्मोडिक पेन को कम कर देगा। ठीक है, और हम प्रिकॉशंस क्या लेते हैं, अगर स्टोन हो गया तो क्या बताते हैं कि पेशेंट को करना चाहिए जिससे कि उसका स्टोन जल्दी से एक्सक्रीट आउट हो जाए या फिर दर्द कम हो, तो उसको हम कहेंगे कि तुम पानी मतलब क्वांटिटी ऑफ वाटर बढ़ा दो, आप पानी की मात्रा बढ़ा दो, प्लेंटी ऑफ फ्लूइड्स, क्योंकि यूरिन यूरिन कंसनट्रेट है तो इसीलिए उसमें फॉर्मेशन ऑफ रीनल स्टोन ज़्यादा हो रहा है। अगर पानी की मात्रा बढ़ा देगा पानी पीना तो वहाँ पर डाइल्यूट हो जाएगा यूरिन, और अगर डाइल्यूट होगा तो वहाँ पर स्टोन के डिज़ोल्व होने के चांस भी बढ़ जाएंगे। तो इस और इसके साथ ही हमको देते हैं क्या, plenty of plenty of fluid, कहेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं या फिर तरल चीज़ें खाएं। ठीक है, इसके साथ ही अगर देखते तो दिया जाता है थायाजाइड डायूरेटिक, इसका भी काम क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा यूरिन का फॉर्मेशन करके डाइल्यूट करना यूरिन को। ठीक है, अब सबसे बड़ी बात आती है कि कब हमको इसके साथ ही अगर मैनेजमेंट की बात करें तो इसका होम्योपैथी में भी बहुत अच्छा मैनेजमेंट होता है किडनी स्टोन का। इसमें काफ़ी अच्छा अगर साइज़ हो जाता है ten to twelve M M fifteen M M तक भी कई बार एक्सक्रीट आउट या फिर ब्रेक होकर निकल जाती है यूरिन से, ठीक है। और जहाँ पर अगर हम तो होम्योपैथिक मैनेजमेंट रीनल स्टोन का काफ़ी अच्छा है, उसके बारे में हम किसी वीडियो में लेक्चर डिस्कस करेंगे कि कौन कौन सी होम्योपैथिक दवाइयाँ हैं जो कि रीनल स्टोन के केस में मोस्टली दी जाती हैं या फिर फिजिशियन प्रेस्क्राइब करते हैं। बाकी तो उसमें इंडिविजुअलाइज्ड केस टेकिंग होता है तो ऐसे नहीं दी दी जाती हैं, लेकिन जो फ्रिक्वेंटली यूज होती हैं उसके बारे में हम लोग डिस्कस कर सकते हैं। बात करते हैं कब सर्जरी करवानी पड़ेगी, कब मेडिकल थेरेपी से या फिर मेडिसिन से, मेडिकेशन से सही हो जाएगी। तो यूजुअली अगर फाइव सेंटीमीटर से कम साइज़ की किडनी स्टोन है तो अपने आप से यूरिन के थ्रू पास आउट हो जाती है और शायद हमको पता भी ना चले, ठीक है ठीक है। तो अगर लेस देन फाइव एम एम है तो यूरिन से पास आउट हो जाती है अपने आप। ये चीज़ें हमको लिख लो। अगर इसका size greater than ten M M, ten to fifteen M M है, दस से पंद्रह एम एम का साइज़ अगर एक से डेढ़ सेंटीमीटर का है तब ये मेडिकेशन के द्वारा, सपोर्टिव केयर मेडिकेशंस के द्वारा सही हो सकती है। Not necessary, ज़रूरी नहीं, कभी कभी सर्जरी का सर्जिकल कंडीशन सर्जरी की करनी पड़ जाती है। लेकिन अगर greater than fifteen M M है, फिफ्टीन एम एम, अगर फिफ्टीन एम एम से ज़्यादा, डेढ़ सेंटीमीटर से ज़्यादा का साइज हो जा रहा है किडनी स्टोन का, तो हमको सर्जरी के लिए रिक्वायरमेंट हो सकती है। सर्जरी रिक्वायर ज़रूरी नहीं कि सर्जरी करवानी पड़े, काफ़ी मेडिसिन से भी सही हो सकता है, लेकिन जनरली जो देखा गया है उसके लिए ये बात हम यहाँ पर कर रहे हैं। आज के लेक्चर में बस इतना ही, उम्मीद करते हैं।